जो मेल जो पार्ट है उसकी यूनिट कैसी है और किस तरीके से वो दिखती है। यहां पे हम मेंशन करते हैं स्टेमन को कि जो एंड्रोसियम है, मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट है, उसमें कई सारी यूनिट है जिनको आप क्या बोल रहे हो भाई, स्टेमन बोल रहे हो। स्ट्रक्चर में दिखते हैं, मतलब एक साथ आपको चार दिखेंगे। ऑब्वियस सी बात है, मियोसिस के एंड में चार सेल आपको देखने को मिलती है। तो ये एक टेट्राड के फॉर्म में स्ट्रक्चर आपको देखने को मिलता है। यही टेट्राड आगे चल के जब और फर्दर मैच्योर होता है, डिहाइड्रेट होता है, यही कन्वर्ट हो जाता है पॉलन ग्रेन में। पिस्टल का नंबर वन है मोनोकार्प, पिस्टल बोलो या कार्पल बोलो, अगर एक पिस्टल है या एक कार्पल है तो मोनोकार्पलरी, एक से ज्यादा पिस्टल है या कार्पल है तो आप मल्टीकार्पलरी बोलोगे। हेलो प्यारे बच्चों, मैं परमवीर सिंह आप सभी का स्वागत करता हूं संकल्प भारत के ऑनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म पे। मुझे उम्मीद है ये podcast सीरीज आप सभी की मदद कर रही होगी। बच्चों, बिना किसी डिस्ट्रैक्शन के, बिना इधर उधर की बातों पर ध्यान दिए हुए आपको अपनी पढ़ाई कॉन्टिन्यूअस रखनी है, क्योंकि इन द एंड कौन जीता कौन हारा ये सिर्फ ये चीज डिसाइड करेगी कि आपका सिलेक्शन हुआ है कि आपका सिलेक्शन नहीं हुआ। आप सब कुछ जीत जाओगे अगर आपका सिलेक्शन हो गया, और आप सब कुछ हार जाओगे अगर आपने सिलेक्शन नहीं लिया तो। हाँ दोस्तों, ये बात एकदम सच है, एकदम कड़वी बात है कि अगर आप सिलेक्शन ले लिए, अगर आपका सिलेक्शन हो गया तो जीत सिर्फ आपकी है, आप हर तरीके से जीत चुके हो। अगर आपका सिलेक्शन नहीं हुआ बच्चों तो कहीं ना कहीं इसमें आपकी हार ही है। तो मैं बिना किसी देरी के साथ आज के इस पॉडकास्ट को शुरू करता हूं। आज का जो पॉडकास्ट है that is on SEXUAL REPRODUCTION IN FLOWERING PLANT। तो शुरुआत करते हैं पॉडकास्ट को। अगर आप SEXUAL REPRODUCTION की बात करें एंजियोस्पर्मिक प्लांट में, तो आप देखेंगे एक डेडिकेटेड ऑर्गन है यहाँ पे, दैट इज कॉल्ड फ्लावर। हाँ, वो अलग बात है, इसको आप कई कई भांति से यूज करते हो अपना प्यार प्रदर्शन करने के लिए, आप इसको किसी को सम्मान के तौर पर भी देते हो, आप किसी वीर जवान के ऊपर भी चढ़ाते हो, है ना। तो कई कई तरीके से आप अपना प्यार इसके लिए शो करते हो। मगर फ्लावर की बात करें तो ये प्लांट में एक रिप्रोडक्टिव ऑर्गन होता है। यस दोस्तों, ये SEXUAL REPRODUCTION का ओनली एंड ओनली ऑर्गन है, ठीक है। तो फ्लावर की अगर हम बात करें तो आप देखेंगे कि ये SEXUAL REPRODUCTION की प्रोसेस में इन्वॉल्व है, और SEXUAL REPRODUCTION में आप क्या देखते हैं कि यहाँ पे formation of gamete and fusion of gamete की प्रोसेस इन्वॉल्व होती है। यस, सो फ्लावर में अगर आप ऑब्जर्व करें तो यहां पे आपको रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर भी देखने को मिलेंगे और वेजिटेटिव स्ट्रक्चर भी देखने को मिलेंगे। समझते हैं कैसे। अगर फ्लावर को आप देखें तो फ्लावर एक मॉडिफाइड स्टेम है। यहां पे आपको इंटरनोड काफी कंसंट्रेटेड दिखेंगी जो कि वर्ल में कन्वर्ट हो चुकी होती है। यहां पे पत्तियां पंखुड़ियों के फॉर्म में कन्वर्ट हो चुकी होती है। यहां पे आपको चार गोले दिखे देखने को मिलेंगे जिनको आप कैलेक्स, कोरोला, एंड्रोसियम और गाइनीसियम की तरीके से रिप्रेजेंट करते हो। कैलेक्स और कोरोला यहाँ पे वेजिटेटिव पार्ट है, जबकि एंड्रोसियम और गाइनीसियम यहाँ पे रिप्रोडक्टिव पार्ट है। अगर रिप्रोडक्टिव पार्ट की बात हो रही है तो यहाँ पे मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट होगा और फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट होगा। मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट में आपको एंड्रोसियम देखने को मिलेगा और फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट में आपको गाइनीसियम देखने को मिलेगा। इस पूरे ही चैप्टर को बच्चों तीन पार्ट में डिवाइड किया गया है, तीन मेजर पार्ट में डिवाइड किया गया है और वो तीन पार्ट है pre fertilization event, fertilization event, fertilization जो कि डबल फर्टिलाइजेशन होता है तो यहाँ पे डबल फर्टिलाइजेशन देखने को मिलेगा और फाइनली आप यहाँ पे बात करते हो पोस्ट फर्टिलाइजेशन इवेंट की। प्री फर्टिलाइजेशन इवेंट में आप क्या देखेंगे, जो फ्लावर है, फ्लावर के जो रिप्रोडक्टिव पार्ट में एंड्रोसियम और गाइनीसियम है वो मैच्योर होंगे। फर्टिलाइजेशन इवेंट में मेल गैमीट फीमेल गैमीट के साथ फ्यूजन शो करेगा और पोस्ट फर्टिलाइजेशन इवेंट में आपको सीड और फ्रूट का बनना देखने को मिलेगा। शुरुआत करते हैं फर्स्ट पार्ट से। पहले पार्ट में आप देखेंगे प्री फर्टिलाइजेशन इवेंट में आप देखेंगे कि जो मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट है जिसको आप एंड्रोसियम बोल रहे हो वो कैसे ग्रो कर रहा है, मैच्योर हो रहा है। फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट जो कि गाइनीसियम है वो कैसे मैच्योर हो रहा है, ग्रो हो रहा है। सबसे पहले मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट की बात करते हैं। मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट में यहाँ पे आपको स्टेमन देखने को मिलेगा, माइक्रोस्पोरेंजियम जैसे स्ट्रक्चर देखने को मिलेंगे और फाइनली यहीं पे आपको फर्दर स्ट्रक्चर देखने को भी मिलेंगे जिसको आप पॉलन ग्रेन बोलते हो। सबसे पहले समझते हैं कि कैसे जो मेल जो पार्ट है उसकी यूनिट कैसी है और किस तरीके से वो दिखती है। यहां पे हम मेंशन करते हैं स्टेमन को कि जो एंड्रोसियम है, मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट है, उसमें कई सारी यूनिट है जिनको आप क्या बोल रहे हो भाई, स्टेमन बोल रहे हो। एक स्टेमन के स्ट्रक्चर को अगर आप देखें तो उसमें एक फिलामेंट होगा और ऊपर एंथर होगा। वो फिलामेंट ऊपर की तरफ जुड़ा हुआ होगा उसी एंथर से प्रॉक्सिमल रीजन में, ठीक है। अगर आप इस एंथर के स्ट्रक्चर को देखेंगे तो ये बाइलोब्ड स्ट्रक्चर होगा, आपको दो लोब देखने को मिलेंगे एंथर में, क्लियर है। और एक लॉन्ग फिलामेंट होगा जो कि किससे जुड़ा हुआ है, जो कि नीचे एंड्रोसियम वाले उस पूरे चक्कर से, वर्ल से जुड़ा हुआ है। अगर आप इस एंथर के स्ट्रक्चर को देखें, अगर आप इस एंथर के स्ट्रक्चर को देखें तो ये बाइलोब्ड दिखेगा, दो लोब दिखेंगे और उसको जब कट करके देखोगे तो हर लोब में आपको दो कंपार्टमेंट दिखेंगे जिनको आप थीका बोलते हो, डाइथीकस। यही थीका माइक्रोस्पोरेंजिया भी कहलाते हैं। इस थीका के अंदर जब ये जर्मिनेट हो रहा होता है, मैच्योर हो रहा होता है, तो यहां पे आपको स्पोरोजिनस टिश्यू मिलेगा। यही स्पोरोजिनस टिश्यू आगे चल के मियोटिक डिवीजन परफॉर्म करेगा और माइक्रोस्पोर को बनाएगा। माइक्रोस्पोर क्या होते हैं भाई? माइक्रोस्पोर मियोसिस की प्रोसेस से बने हुए स्ट्रक्चर होते हैं। यहां पे हैप्लॉइड कंडीशन दिखेगी और जिस सेल से वो बनते हैं वो कहलाती है माइक्रोस्पोर मदर सेल। और यही प्रोसेस माइक्रोस्पोरोजेनेसिस कहलाती है। माइक्रोस्पोरोजेनेसिस बोले तो formation of microspore from microspore mother cell. जब ये माइक्रोस्पोर बन जाते हैं तो ये टेट्राड स्ट्रक्चर में दिखते हैं, मतलब एक साथ आपको चार दिखेंगे। ऑब्वियस सी बात है, मियोसिस के एंड में चार सेल आपको देखने को मिलती है, तो ये एक टेट्राड के फॉर्म में स्ट्रक्चर आपको देखने को मिलता है। यही टेट्राड आगे चल के जब और फर्दर मैच्योर होता है, डिहाइड्रेट होता है, यही कन्वर्ट हो जाता है पॉलन ग्रेन में। तो यहाँ पे पॉलन ग्रेन का स्ट्रक्चर आपको समझना जरूरी है। पॉलन ग्रेन के स्ट्रक्चर को अब जब आप देखेंगे तो आउटर एक कवरिंग देखने को मिलेगी, राइट, आउटर एक कवरिंग देखने को मिलेगी और वो कवरिंग भी दो पार्ट में डिवाइड होगी।
आप आउटर पार्ट को बोलते हो एक्साइन और इनर पार्ट को बोलते हो इंटाइन। ये पूरा स्ट्रक्चर अगर आप इसके साइज की बात करें तो 25 से 50 माइक्रोमीटर का स्ट्रक्चर होता है और जो आउटर जो स्ट्रक्चर है एक्साइन और जो इनर स्ट्रक्चर है इंटाइन, ये कहीं ना कहीं प्रोटेक्टिव लेयर होती है। आउटर प्रॉपर तरीके से, आउटर जो एक्साइन है वो प्रॉपर तरीके से प्रोटेक्शन का काम करती है। कैसे प्रोटेक्शन का काम करती है? क्योंकि यहाँ पे एक enzyme resistant and other pressure resistant एक स्ट्रक्चर है, आउटर कवरिंग है जो कि बहुत हार्ड है और जो कि बनी हुई है स्पोरोपोलिनिन से, और वो काफी टफ स्ट्रक्चर है। इतना टफ कि जब ये कई सारी आपदा में नीचे दब दब जाते हैं जमीन में भी, तो इनके आपको प्रिजर्व स्ट्रक्चर दिखते हैं, इनके फॉसिल स्ट्रक्चर दिखते हैं। कैसे वो फॉसिल स्ट्रक्चर बन भी पाते हैं? क्योंकि ये आउटर एक्साइन काफी स्ट्रॉन्ग, काफी टफ होती है, इस वजह से वो आपको फॉसिल में दिख पाते हैं। This is because of exine. Intine की बात करें तो इंटाइन आपको सॉफ्ट देखने को मिलेगी और ये जो एक्साइन है कुछ कुछ प्लेसेस पे वो वैकेंट रहती है, खाली रहती है, जो कि जर्म पोर बनाते हैं। क्या होता है, जब अंदर वाली जो इंटाइन है, इंटाइन जब आगे इन्हीं जर्म पोर से बाहर निकलती है तो वो पॉलन ट्यूब बनाती है, वो एक ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर बनाती है। जब आप इस स्ट्रक्चर के अंदर देखेंगे तो आपको एक सेल मिलेगी, सिंगल न्यूक्लियस मिलेगा, जो कि फर्दर डिवाइड करके दो टाइप की, दो टाइप के न्यूक्लियस को क्रिएट करता है, दो टाइप की सेल को क्रिएट करता है। एक को हम जनरेटिव सेल बोलते हैं जो कि फर्दर फर्टिलाइजेशन के इवेंट में इन्वॉल्व, इन्वॉल्व होगी, और एक वेजिटेटिव स्ट्रक्चर होगा, राइट। एक क्या होगा, वेजिटेटिव स्ट्रक्चर होगा, जनरेटिव न्यूक्लियस होगा, राइट, और एक वेजिटेटिव स्ट्रक्चर होगा। क्लियर है? यही जो वेजिटेटिव वाला है, यही वेजिटेटिव स्ट्रक्चर फर्दर क्या करता है, इसी जर्म पोर से बाहर निकल के पॉलन ट्यूब बनाएगा और इसमें पूरे पाथ को लीड करेगा, और जो हमारा जनरेटिव न्यूक्लियस है वो फर्दर डिवाइड एक बार और कर जाता है। 60% ऑफ प्लांट में आप क्या देखोगे, ये टू सेल स्टेज पे आ, दूसरे प्लांट, दूसरे प्लांट के फ्लावर पे जाके पॉलिनेशन के इवेंट में इन्वॉल्व होता है। पॉलिनेशन में जब ये इन्वॉल्व हो रहा है तो यहाँ पे टू सेल स्टेज हो सकती है, in certain cases three cell stage भी होती है। थ्री सेल स्टेज में आप देखते हैं कि जो जनरेटिव न्यूक्लियस है वो एक बार और डिवाइड कर चुका है। तो इस तरीके से आप पॉलन के स्ट्रक्चर को समझते हैं। पॉलन के स्ट्रक्चर आप कई बार देखते हैं कि एलर्जी में भी इन्वॉल्व होते हैं, कई सारे लोगों को इससे अस्थमा और ब्रोंकाइटिस की कंडीशंस, डिसीज लाइक कंडीशन आपको यहाँ पे एलर्जिक कंडीशन आपको देखने को मिलती है, और ये कहीं ना कहीं न्यूट्रेटिव भी होता है, इसीलिए आपको पॉलन ग्रेन की पिल्स भी देखने को मिलती है। So this is about male reproductive part. और यहाँ पे इन द एंड आपने समझा कि कैसे वो एंड्रोसियम का वर्ल्ड था, उसमें जो स्टेमन थे, स्टेमन के ऊपर जो एंथर थे, एंथर के अंदर चार थीका कंडीशन थी, डाई, डाइथिकस, एक लोब में एक दो लोब थे, एक लोब में दो थीका होंगे, और टेट्राथीकस मतलब पूरे स्टेमन में आपको चार थीकस देखने को मिलेंगे। माइक्रोस्पोरेंजिया भी बोल रहे थे। इन्हीं के अंदर क्या था, स्पोरोजिनस टिश्यू था। स्पोरोजिनस टिश्यू में आपने देखा कि उसी में क्या हुआ, मियोसिस डिवीजन हुआ, माइक्रोस्पोर बने माइक्रोस्पोरोजेनेसिस की प्रोसेस से, और फर्दर वो कन्वर्ट किसमें हो गए, पॉलन ग्रेन में। अच्छा, ये जो माइक्रोस्पोरेंजियम है इसकी जो आउटर लेयर्स हैं वो चार लेयर आपको देखने को मिलेंगी, एपिडर्मिस, इंडोथीसियम, मिडिल लेयर और टेपेटम। टेपेटम यहाँ पे न्यूट्रेटिव नेचर की भी होती है, वो क्या करती है, मिडिल लेयर से न्यूट्रिशन सक करते हुए अंदर की तरफ जो डेवलपिंग माइक्रोस्पोर होते हैं जो कि पॉलन ग्रेन में कन्वर्ट होने वाले हैं उनको न्यूट्रिशन भी प्रोवाइड करती रहती है। इस तरीके से ये पूरा मेल रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर डेवलप हो पाता है। आगे अब हम बात करते हैं फीमेल रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर की। तो फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम की जब आप बात करेंगे तो यहां पे आपको पिस्टिल स्ट्रक्चर देखने को मिलेगा, मेगास्पोरेंजियम स्ट्रक्चर देखने को मिलेगा और एम्ब्रियो सैक देखने को मिलेगा। शुरुआत करते हैं। जब आप देखेंगे गाइनीशियम के स्ट्रक्चर को तो गाइनीशियम के स्ट्रक्चर में आपको देखने को मिलेगा पिस्टिल लाइक स्ट्रक्चर, और पिस्टिल का नंबर वन भी हो सकता है और मोर देन वन भी हो सकता है, राइट। यहां पे आप क्या देखेंगे, पिस्टिल का नंबर वन है, मोनोकार्प पिस्टिल बोलो या कार्पेल बोलो, अगर एक पिस्टल है या एक कार्पल है तो मोनोकार्पलरी, एक से ज्यादा पिस्टल है या कार्पल है तो आप मल्टीकार्पलरी बोलोगे इसको, ठीक है, मोनोकार्पलरी या मल्टीकार्पलरी। और मल्टीकार्पलरी में भी कंडीशन क्या हो सकती है, सिनकार्पस या एपोकार्पस। मल्टीपल है, मल्टीपल पिस्टल लाइक स्ट्रक्चर है, मल्टीपल कार्पल लाइक स्ट्रक्चर है, वो फ्यूज भी हो सकते हैं, फ्यूज में आप सिनकार्पस बोलोगे, और वो अलग अलग भी हो सकते हैं, अलग अलग है, फ्यूज नहीं है, मल्टीपल है, तो आप इसको एपोकार्पस कंडीशन बोलोगे। जब आप इस पिस्टल के स्ट्रक्चर को देखते हो या फिर इस कार्पल के स्ट्रक्चर को देखते हो, आप इसमें तीन पार्ट को आइडेंटिफाई करते हो। पहला स्टिग्मा, स्टिग्मा वो पार्ट जहां पे पॉलन ग्रेन आके लैंड करेंगे, सॉफ्ट लैंडिंग होगी जहां पे। फिर एक स्टाइल, एक पतला सा सिलेंड्रिकल स्ट्रक्चर होगा जो कनेक्ट करेगा इसको कहां से, ओवरी से। आप जब ओवरी के स्ट्रक्चर को देखोगे तो ओवरी के अंदर आपको जो स्पेस मिलेगा उसको हम लोक्यूल बोलते हैं। अच्छा, ओवरी के अंदर ये सिंगल एक लोक्यूल भी हो सकता है, मोर देन एक से ज्यादा भी लोक्यूल स्पेस की कंडीशन आपको देखने को मिलेगी। इसमें एक क्वेश्चन लाइक, इस ओवरी में, इस लोक्यूल में, इस स्पेस में आपको क्वेश्चन लाइक एक स्ट्रक्चर मिलेगा जिसको हम प्लासेंटा बोलते हैं, और उस प्लासेंटा से अटैच होगा ओव्यूल। अब एक ओव्यूल भी हो सकता है, एक ओवरी के इस लोक्यूल में स्पेस में एक ओव्यूल भी हो सकता है, जैसा आपका आपको वीट के केस में मिलता है, राइट, पैडी के केस में देखने को मिलता है, और मोर देन वन ओव्यूल भी हो सकते हैं। इस स्पेस में, लोक्यूल में मोर देन वन ओव्यूल भी आपको देखने को मिल सकते हैं, जैसा कि आपको ऑर्किड वगैरह में, ऑर्किड में, वाटरमेलन में देखने को मिलेगा। तो ईच ओव्यूल, हर ओव्यूल में क्या होगा, एक ओव्यूल जो देखोगे, जो ओव्यूल होगा वो कहां पे होगा, लोक्यूल वाले स्पेस में होगा। स्पेस बोले तो लोक्यूल, उसके अंदर जो स्ट्रक्चर है वो क्या है, ओव्यूल। इसी के डिटेल वर्जन को भी हम समझेंगे कि एक लोक्यूल में कितने ओव्यूल हो सकते हैं, राइट, और ओव्यूल क्या है, लोक्यूल क्या है, इवन ओव्यूल के डिटेल स्ट्रक्चर को भी हम समझना स्टार्ट करते हैं। उससे पहले समझते हैं मेगास्पोरेंजियम क्या है या मेगास्पोरोजेनेसिस प्रोसेस क्या है, स्टार्ट करते हैं। तो अब समझिए मेगास्पोरेंजियम के बारे में कि मेगास्पोरेंजियम क्या है। देखिए मेगास्पोरेंजियम के अंदर आपको देखने को मिलेगा ओव्यूल।
राइट, मेगास्पोरेंजियम, या फिर आप ऐसे बोलो कि जो ओवरी है, ओवरी के अंदर जो स्पेस है, जो लोक्यूल है, उस लोक्यूल में क्या मिलेगा? ओव्यूल, राइट। ये स्पेस मेगास्पोरेंजियम का ही स्पेस है, इसमें क्या मिल रहा है? ओव्यूल। तो सबसे पहले हम ओव्यूल को समझते हैं, ये ओव्यूल क्या है, राइट। ओव्यूल के स्ट्रक्चर को देखेंगे तो ये एक इंटीग्यूमेंटेड स्ट्रक्चर है। इंटीग्यूमेंटेड मतलब काफी लेयरिंग्स हो रखी है इसके स्ट्रक्चर में, राइट। इसमें एक स्टाल्क लाइक स्ट्रक्चर है, एक डंडी जैसा स्ट्रक्चर जिसको हम फ्यूनिकल बोलते हैं। ये फ्यूनिकल जिस कॉर्नर पे अटैच्ड है इस पूरे बड़े स्ट्रक्चर से, उसको हम हाइलम बोलते हैं। अब आप इस ओव्यूल के इस इंटीग्यूमेंटेड स्ट्रक्चर की जब आप बात करेंगे तो इसमें एक ओपनिंग वाला पार्ट होगा, एक mouth like structure, opening like structure, this is called micropyle. Micropyle के जस्ट अपोजिट आपको मिलेगा चलाजा, और सराउंडिंग कई सारी लेयर्स मिलेंगी, और यहां पे आपको इस पार्ट को बोलोगे न्यूसिलस। न्यूसिलस का मेन पार्ट काम जो होता है, मेन पार्ट है वो किसमें इन्वॉल्व है? वो न्यूट्रिशन देने में इन्वॉल्व है। क्लियर है? ये इस तरीके का स्ट्रक्चर जो आपको दिख रहा है, ये क्या है आपका स्ट्रक्चर? ओव्यूल का स्ट्रक्चर है। इस ओव्यूल के इन द मिड जब ये मैच्योर हो रहा होगा तो यहां पे एम्ब्रियो सैक डेवलप होगा, राइट। और ये जो मेगास्पोर है, इसी मेगास्पोर को बनने की प्रोसेस को अपन क्या बोलते हैं? मेगास्पोरोजेनेसिस बोलते हैं। Is it clear? तो आपको ये रफली स्ट्रक्चर क्लियर हुआ, आपको ओव्यूल का स्ट्रक्चर क्लियर हुआ। ओव्यूल आपको कहां मिल रहा है बेटा? लोक्यूल वाले स्पेस में देखने को मिल रहा है। अब हम समझते हैं मेगास्पोरोजेनेसिस की प्रोसेस को। देखो होता क्या है कि इस पर्टिकुलर एनवायरनमेंट में जब स्पोरोजिनस टिश्यू होते हैं तो स्पोरोजिनस टिश्यू से ही यहाँ पे एक सेल क्रिएट होती है, और वो सेल एक स्पेसिफिक सेल क्रिएट होती है, और वो सेल मियोसिस परफॉर्म करती है। वो क्या करती है? मियोसिस परफॉर्म करती है। और चार आपको मेगास्पोर स्ट्रक्चर मिलेंगे। क्या मिलेंगे? चार मेगास्पोर। उन चार मेगास्पोर के स्ट्रक्चर में से तीन डिग्रेड हो जाएंगे और एक बचेगी functional megaspore. This megaspore, इस मेगास्पोर के बनने की प्रोसेस को हम मेगास्पोरोजेनेसिस बोलते हैं। अब इस मेगास्पोर स्ट्रक्चर में, इस मेगास्पोर के स्ट्रक्चर में, और ये सारा स्ट्रक्चर, ये पूरी प्रोसेस कहां पे हुई है? अभी जो आप ओव्यूल बोल रहे थे उसके अंदर ही हुई है। अब ये जो मेगास्पोर का स्ट्रक्चर है, इस मेगास्पोर में आप क्या देखोगे? हैप्लॉइड कंडीशन हो चुकी है, क्योंकि जस्ट अभी मियोसिस की प्रोसेस हुई थी, चार मेगास्पोर सेल बनी थी, ऊपर की तीन डिग्रेड हो गई, एक ये फंक्शनल बची है। अब इस फंक्शनल मेगास्पोर के स्ट्रक्चर में अब डिवीजन स्टार्ट होंगे, राइट। अब ये माइटोटिकली डिवाइड करके टू सेल स्टेज बनाएगा। एक सेल आपका माइक्रोपाइल की साइड में और दूसरा एक न्यूक्लियस, सॉरी एक न्यूक्लियस माइक्रोपाइल की साइड में और दूसरा चलाजा वाले पार्ट में है, राइट। और फर्दर ये और दो बार डिवीजन करेंगे, जिसके, जिसके बाद आप क्या देखोगे, फोर फोर सेल बन जाएंगी। और ये फ्री न्यूक्लियर डिवीजन होता है, और फ्री न्यूक्लियर डिवीजन की वजह से आप क्या देख रहे हो कि यहाँ पे कोई सेल वॉल फॉर्मेशन तुरंत नहीं हो रहा, यहाँ पे न्यूक्लियस डिवाइड कर रहे हैं। अब दोनों साइड से न्यूक्लियस एक एक सेंटर में आ जाएंगे, जो सेंटर सेल बनाएंगे फर्दर। और सेंट्रल सेल में आप क्या देख रहे हो, दो न्यूक्लियस हैं। सेंट्रल सेल में आप क्या देख रहे हो बेटा, दो न्यूक्लियस हैं। और दोनों साइड में आप देखोगे माइक्रोपाइल एंड में तीन सेल बची और ऊपर चलाजा वाले एंड पे तीन सेल बची। ये चलाजा वाले एंड पे जो तीन सेल है इनको एंटीपोडल सेल बोलेंगे, और माइक्रोपाइल वाले एंड पे आपको तीन सेल मिल रही है। इनमें से एक क्या है, एक क्या है, एग सेल है और दो सिनर्जिड है। और सिनर्जिड आप देखोगे फिलीफॉर्म, मतलब फाइब्रस स्ट्रक्चर जैसा एक फिलीफॉर्म स्ट्रक्चर क्रिएट करते हैं जिसको बोलते हैं फिलीफॉर्म एपरेटस, क्योंकि इसी पार्ट से, इसी साइड से जो पॉलन ट्यूब है वो एंटर करेगी इन फ्यूचर। तो ये जो स्ट्रक्चर आपने देखा, अब ये जो एट न्यूक्लियस वाला स्ट्रक्चर बना, इस स्ट्रक्चर को बोलोगे एम्ब्रियो सैक। क्या बोलोगे बेटा? एम्ब्रियो सैक बोलोगे। आप जब इस एम्ब्रियो सैक स्ट्रक्चर को देख रहे हो तो इसमें आपको आठ न्यूक्लियस देखने को मिल रहे हैं और सात सेल देखने को मिल रही हैं। तो एम्ब्रियो सैक के कंडीशन में आप मोस्टली क्या देखते हो, eight nucleated and seven celled structure. Further बाद में जाके यस यहाँ पे आउटर सेल वॉल और सेल मेम्ब्रेन वाले स्ट्रक्चर डेवलप हो जाते हैं, इसीलिए फिर इसको सेल बोल रहे होते हो। Is it clear? तो ये आपका एम्ब्रियो सैक बनके तैयार हो चुका है। नाउ ये जो एम्ब्रियो सैक बना है, now at this point of time इसमें फर्टिलाइजेशन के इवेंट परफॉर्म होंगे। तो आपने यहाँ पे मैं, यहाँ पे जो फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट है इसमें क्या देखा, फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट में आपने देखा कि भाई जो फीमेल रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर है उसको हम कार्पल बोल रहे हैं या पिस्टिल बोल रहे हैं, वो उसका नंबर एक हो सकता है, मोनो कार्पलरी या मल्टी हो सकती है, मल्टी में सिन या एपो वाली कंडीशन हो सकती है। इसके स्ट्रक्चर में जब हम अंदर जाएंगे तो आप देखेंगे कि स्टिग्मा स्टाइल ओवरी वाला पार्ट है, ओवरी वाले स्ट्रक्चर में आपको अंदर स्पेस मिलेगा, उसको हम लोक्यूल बोल रहे हैं। उस लोक्यूल में आपको क्या मिल रहा है, उस लोक्यूल में आपको ओव्यूल मिल रहा है। वो ओव्यूल इंटीग्यूमेंटेड स्ट्रक्चर है, फ्यूनिकल है, उसका एक मेजर पार्ट है, उस मेजर पार्ट में लेयरिंग हो रखी है जिसमें आप एक चलाजा एंड एक ओपनिंग वाला पार्ट देख रहे हो, और इसी के अंदर आप क्या देखते हो, मेगास्पोर बनता है मेगास्पोरोजेनेसिस की प्रोसेस से। उस मेगास्पोर में क्या होता है, फर्दर माइटोसिस होती है, फिर उसके बाद आपको एट न्यूक्लियस और सेवन सेल्ड स्टेज आपको देखने को मिलती है। फाइनली ये स्ट्रक्चर तैयार हो गया फीमेल रिप्रोडक्टिव वाला, और हमने दूसरी तरफ पॉलन ग्रेन की बात कर ली, पॉलन ग्रेन उधर तैयार हो चुके हैं। अब एक इवेंट यहां पे परफॉर्म होगा, दैट इज कॉल्ड पॉलिनेशन। तो अब हम समझते हैं पॉलिनेशन क्या होता है। पॉलिनेशन के इवेंट में आप देखोगे पॉलन ग्रेन ट्रांसफर हो रहा है मेल से फीमेल के साइड। अच्छा, ये सेल्फ पॉलिनेशन भी हो सकता है, खुद भी कर ले, या फिर सेल्फ की जगह दूसरे टाइप भी हो सकते हैं। अभी हम इन पर डिटेल डिस्कशन करेंगे। पॉलिनेशन के बाद आप क्या देखोगे, मेल गैमीट फीमेल गैमीट के पास जाके पॉलन ट्यूब बना के फ्यूजन शो करेगा, दैट इज कॉल्ड फर्टिलाइजेशन। तो आगे बढ़ने से पहले समझते हैं पॉलिनेशन को। तो समझिए, देखिए पॉलिनेशन में हो क्या रहा है। पॉलिनेशन में हम बोले कि transfer of male gamete that is pollen from male to the stigma of the female reproductive part. मतलब पॉलन ग्रेन का स्टेमन से, पॉलन ग्रेन का स्टेमन वाले पार्ट से निकल के स्टिग्मा तक आना, फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट तक आना, ये क्या कहलाएगा भाई, पॉलिनेशन। अब ये देखो मैंने बोला क्रॉस, यहां पे सेल्फ कंडीशन हो सकती है और क्रॉस पॉलिनेशन हो सकता है। सेल्फ पॉलिनेशन का मतलब देखो क्या होता है, सेल्फ में भी ऑटो कंडीशन हो सकती है, राइट, और जीटोनोगेमी की कंडीशन हो सकती है। ऑटो में और जीटोनोगेमी में अंतर क्या है, देखो ऑटो में क्या हो रहा है कि सेम फ्लावर उसी का पॉलन उसी के स्टिग्मा पे आ रहा है, ऑटो, सिंपल है ऑटो, राइट। जीटोनोगैमी में क्या हो रहा है कि एक ही प्लांट है, उसी प्लांट के एक फ्लावर से हटके उसके दूसरे फ्लावर पे आके पॉलिनेशन होना, ये क्या है भाई, जीटोनोगैमी में। यहां पे कंडीशन और डेवलप होती है जहां पे ऑब्वियस सी बात है होगा ही होगा सेल्फ पॉलिनेशन, वो क्या कहलाती है, क्लिस्टोगैमी के वाली कंडीशन कहलाती है, जहां पे क्या होगा कि फ्लावर जो है वो क्लोज कंडीशन शो कर रहा है, राइट। फ्लावर क्लोज है तो ऑब्वियस सी बात है वहां पे क्या होगा, सेल्फ पॉलिनेशन की ही प्रोसेस होगी, राइट। इतना समझ में आया। क्रॉस पॉलिनेशन में देखिए क्या होता है। क्रॉस पॉलिनेशन में क्या होगा बेटा कि जो स्टिग्मा, जो अपना पॉलन ग्रेन है, पॉलन ग्रेन निकल के कहां जाएगा, स्टिग्मा तक जाएगा, मगर यहां पे जेनेटिकली डिफरेंट फ्लावर होंगे सेम स्पीसीज के। जेनेटिकली डिफरेंट फ्लावर का मतलब कि एक प्लांट ये है और ये एक दूसरा ही प्लांट है, तो ऑब्वियस सी बात है यहाँ पे जेनेटिकली डिफरेंट हो गए, मगर है वो सेम स्पीसीज, कभी दूसरी स्पीसीज में नहीं जाएगा, है ना। तो दो डिफरेंट जेनेटिकली डिफरेंट प्लांट के बीच में आप क्या देख रहे हो, पॉलन ग्रेन मूव करके स्टिग्मा तक जा रहा है। क्लियर है। इसको आप क्रॉस पॉलिनेशन बोलोगे, राइट। इसको एलोगैमी भी बोलते हो, इसको क्या बोलते हो, एलोगैमी भी बोलते हो। यहां पे कुछ कंडीशन ऐसी डेवलप होंगी कि यहां पे होगा ही क्या, क्या होगा, यहां पे होना ही होना है क्या, क्रॉस पॉलिनेशन। कौन कौन सी डेवलप कंडीशन होंगी, कई सारी कंडीशंस को आप यहां पे मेंशन करते हो। एक कंडीशन होती है प्रोटेंड्री और प्रोटोगाइनी वाली कंडीशन। प्रोटेंड्री में क्या होता है कि मेल जो है वो पहले मैच्योर कर रहा है, राइट, और फीमेल बाद में मैच्योर कर रही है। तो ऑब्वियस सी बात है जब मेल पहले मैच्योर हो रहा है तो उस केस में क्या हुआ, मेल मैच्योर हो गया पहले, तो उसका जो पॉलन ग्रेन है और दूसरे फ्लावर पे ऑब्वियस सी बात है फीमेल वाला पार्ट हो सकता है वहां डेवलप हो चुका हो, तो वहां जाके फर्टिलाइजेशन करे, तो ऑब्वियस सी बात है क्रॉस फर्टिलाइजेशन ही होगा, राइट, क्रॉस पॉलिनेशन ही होगा, नॉट फर्टिलाइजेशन, क्रॉस पॉलिनेशन ही हो रहा है, राइट। प्रोटोगाइनी में क्या होगा, पहले फीमेल डेवलप हो जा रही है, जी ऐसा मस्टर्ड में होगा। प्रोटेंड्री वाली कंडीशन आपको सनफ्लावर में देखने को मिलेगी। तो ये कंडीशन ऐसी है जहां पे ये प्रमोट ही क्या कर रहे हैं, क्रॉस पॉलिनेशन परफॉर्म कर रहे हैं, राइट। नेक्स्ट कंडीशन देखो, जैसे डाइक्लिनी या फिर आप इसको यूनिसेक्सुअलिटी भी बोल सकते हो कि एक जो प्लांट है उसमें मेल फ्लावर अलग या फीमेल फ्लावर अलग, राइट, जैसा आप मेज में देखते हो। या फिर कंडीशन ऐसी हो सकती है कि पूरा का पूरा एक प्लांट मेल प्लांट अलग है, फीमेल प्लांट अलग है, राइट, ये यूनिसेक्सुअलिटी की कंडीशन है। और इस केस में ऑब्वियस सी बात है क्रॉस पॉलिनेशन ही परफॉर्म होगा। या एक कंडीशन ये हो सकती है जहां पे मेल स्टेरिलिटी हो जाए कि मतलब जो मेल, मेल वाले जो है, राइट, एक फ्लावर पे जो मेल, जो मेल वाले जो गैमीट है, या ऐसे बोलो जो, जो आपके पॉलन ग्रेन है वो स्टेराइल कंडीशन शो कर रहे हैं खुद के प्लांट के लिए, राइट, ये कंडीशन हो सकती है। या फिर एक हेट्रोस्टाइली की कंडीशन हो सकती है। हेट्रोस्टाइली में क्या होगा कि जो स्टाइल है, स्टाइल बोले तो स्टिग्मा स्टाइल ओवरी, उनकी डिफरेंट डिफरेंट क्या है, साइज है, हेट्रोस्टाइली वाली कंडीशन है, तो उसमें खुद के पॉलिनेशन परफॉर्म नहीं हो पा रहे, वो क्रॉस पॉलिनेशन ही परफॉर्म होगा। कुछ कंडीशन ऐसी भी हो सकती है जहां पे जो स्टिग्मा है वो पहुंच ही नहीं सकता, जो जहां पे जो आपके पॉलन ग्रेन्स है वो पॉलन ग्रेन सेम फ्लावर में जा ही नहीं सकते, कंडीशन ही ऐसी है कि वहां पे सिर्फ इंसेक्ट ही जाएगा तब वो पॉलन ग्रेन पहुंचेंगे, तो ऑब्वियस सी बात है ये कंडीशन भी प्रमोट करेगी क्रॉस पॉलिनेशन को, राइट। अब हम इसके आगे बात करते हैं एजेंट ऑफ पॉलिनेशन के, पॉलिनेशन को कराने वाले एजेंट कौन कौन से हैं, राइट। तो पॉलिनेशन के जो एजेंट है बेटा, यहाँ पे दो टाइप के एजेंट मिलेंगे, एबायोटिक एजेंट और बायोटिक एजेंट। एबायोटिक नाम से ही समझ में आ रहा है नॉन लिविंग, जैसे विंड और वाटर, राइट। बायोटिक में ऑब्वियस सी बात है यहाँ पे लिविंग ऑर्गेनिज्म आ जाएंगे, insects and so on, right. पहले एबायोटिक की बात कर लेते हैं। एबायोटिक में सबसे पहले आपने देखा होगा बाय विंड, राइट, विंड के थ्रू। ये कंडीशन कैसे फॉलो हो रही है, विंड के थ्रू। विंड के थ्रू जब होगी तो यहां पे आपको क्या देखने को मिलेगा कि यहां पे जो अदर वर्ल है जैसे कैलिक्स कोरोला, वो ज्यादा डेवलप नहीं होंगे, उनमें कोई खास सेंट नहीं होगी क्योंकि उसको किसी को अट्रैक्ट ही नहीं करना है। यहाँ पे पॉलिनेशन ही कैसे हो रहा है, वाटर के, सॉरी विंड के थ्रू हो रहा है, राइट। जैसे मेज के केस में आप देखते हो, राइट, मेज के केस में देखते हो। दूसरी कंडीशन है वाटर के थ्रू, राइट। तो पहले आपने वाई विंड बोला और दूसरा क्या है वाई वाटर। वाटर में आप क्या देखोगे कि पानी के थ्रू यहाँ पे पॉलिनेशन का इवेंट परफॉर्म हो रहा है। यहाँ पे जो पॉलन ग्रेन होंगे वो लाइट वेट होंगे, नॉन स्टिकी होंगे, ऐसे नहीं कहीं भी जल्दी फिर चिपक जाए, नॉन स्टिकी होंगे, राइट। और यहां पे भी आप क्या देखोगे, हाइपो हाइड्रोफिली वाली कंडीशन होगी या हाइपो वाली कंडीशन होगी या एपी वाली होगी। हाइपो मतलब बिलो वाटर, राइट। आप क्या देख रहे हो, यहां पे दो तरीके से कंडीशन मिल रही है। यहां पे हाइपो मतलब बिलो वाटर की कंडीशन मिलेगी, नाइजस वाली कंडीशन में, राइट। और आपको एपी वाली कंडीशन मिलेगी, एपी या बिलो, एपी वाली कंडीशन मतलब वाटर की सरफेस पे, वेनिस एरिया में यहाँ पे कंडीशन मिलती है, राइट। तो आपने देखा बाई वाटर और बाई विंड, दो तरीके से आपने एबायोटिक के केस में देखा। अब समझिए बायोटिक की बात में, बायोटिक में कैसे होगा। देखो बायोटिक में कौन कौन आएगा, बायोटिक में सबसे पहले आएंगे इंसेक्ट। इंसेक्ट में बोलेंगे एंटोमोफिली। एंटोमोफिली में क्या होगा बेटा, इंसेक्ट इन्वॉल्व होगा और बहुत कॉमन इंसेक्ट में आपने बी देखा होगा और अदर टाइप की वेस्प देखी होंगी, राइट। वो क्या करती हैं, यहाँ पे जो यहाँ पे जो फ्लावर होगा ना काफी अट्रैक्टिव होगा। अट्रैक्टिव क्यों है, राइट, क्यों अट्रैक्टिव है, क्योंकि जिससे वो मोर एंड मोर इंसेक्ट को अट्रैक्ट कर सके अपनी तरफ, और उनके जो पॉलिन होंगे वो ईडेबल नेचर के होंगे कि वो खा भी सके, राइट, क्योंकि उसी खाने की वजह से वो आएंगे, उनकी बॉडी पे चिपकेगा और चले जाएंगे, राइट। वो फिर इंसेक्ट दूसरी जगह जाएंगे। और यहाँ पे नेचर इनका स्टिकी भी होता है, राइट, एंटोमोफिली। एक होता है ऑर्थिनोफिली। ऑर्थिनो में क्या होगा, यहाँ पे बर्ड्स के थ्रू होगा। बर्ड्स में भी क्या होंगे, सेम कंडीशन होगी कि फ्लावर, ऑब्वियस सी बात है, बर्ड क्या करेंगे यहाँ पे ईडेबल नेचर कलेक्ट करने के लिए खाने की वजह से आएंगी, इनके इनके बीक से भी अटैच हो जाएंगे और फिर वो मूव करके दूसरी जगह चली जाएंगी। इसमें सनबर्ड का एग्जाम्पल आपको देखने को मिलता है। तीसरी कंडीशन में आप बोलते हो चिरोप्टोफिली में। चिरोप्टोफिली में क्या देखते हो भाई, चिरोप्टोफिली में क्या होता है, बैट, बैट चमगादड़ के थ्रू भी यहाँ पे कई सारी जगह पे आप देखोगे पॉलिनेशन हो रहा है। तो ये आपके हो गए बायोटिक एजेंट। तो आपने एबायोटिक देखे विंड एंड वाटर, और बायोटिक देखे इंसेक्ट, बर्ड और बैट। क्लियर है? तो ये हमने डिस्कशन किया पॉलन के रेस्पेक्ट में, सॉरी पॉलिनेशन के रेस्पेक्ट में। अब हम देखेंगे पॉलन पिस्टल इंटरेक्शन, कि पॉलन ग्रेन का और इस पिस्टल के बीच में इंटरेक्शन कैसे होता है, वो पॉलन ट्यूब कैसे बन के आती है, उसके बारे में स्टार्ट करते हैं। अब समझिए पॉलन पिस्टल इंटरेक्शन को। देखो पॉलन पिस्टल इंटरेक्शन में क्या होगा कि ये हर बार जरूरी नहीं है कि सही जो पॉलन ग्रेन है वो स्टिग्मा पे पहुंचे। ऑब्वियस सी बात है, अगर सही वाला नहीं पहुंचा तो पॉलन ट्यूब बना भी नहीं पाएगा। जब करेक्ट पॉलन ग्रेन स्टिग्मा पे पहुंचेगा तब वहां पे वो स्टार्ट करेगा आगे पॉलन ट्यूब फॉर्मेशन की प्रोसेस को। क्लियर है? जो स्टिग्मा भी होता है वो ड्राई हो सकता है या फिर वेट हो सकता है। जब वो वेट होगा, जब वो गीला होगा, उस समय आप क्या देखोगे, वहां पे म्यूकोपॉलीसेक्राइड सिक्रीटेड होंगे, वो थोड़ा सा स्लाइमी होगा, राइट। और जब करेक्ट पॉलन ग्रेन वहां पे पहुंच जाएगा, then is start formation of a pollen tube. वो अपनी एक्साइन से वहां पे जो जंप पोर थे उनमें से एक ट्यूब निकल के बाहर आने लग जाएगी, राइट। यहाँ पे एक स्पेसिफिक इंटरेक्शन भी देखने को मिलता है, राइट। यहाँ पे क्या देखोगे, एक स्पेसिफिक इंटरेक्शन देखने को मिलेगा। कैल्शियम बोरॉन आइनोसिटॉल का एक कॉम्प्लेक्स बनता है, जो म्यूकोसपॉलीसेक्राइड होते हैं वो यहाँ कलेक्ट होते हैं और वो फाइनली क्या करते हैं, एक पॉलन ट्यूब को क्रिएट करना स्टार्ट कर देते हैं। और जब ये पॉलन ट्यूब बन के एंड तक इस स्टिग्मा से होते हुए अंदर तक आती है तो वो फाइनली माइक्रोपाइल वाले एंड से एंटर करती है कहां पे, एम्ब्रियो सैक में। और जब वो अंदर जाती है तो वो फर्टिलाइजेशन के इवेंट को परफॉर्म करेगी। तो आपने फाइनली देखा कि ये पॉलन ट्यूब बन के कहां तक जा रही है, एम्ब्रियो सैक तक पहुंच रही है। फाइनली वो फिर फर्टिलाइजेशन के इवेंट को परफॉर्म करेगी। यहां पे आपने कुछ आर्टिफिशियल हाइब्रिडाइजेशन की टेक्निक भी पढ़ी होंगी। आर्टिफिशियल हाइब्रिडाइजेशन में क्या होता है कि जब बाइसेक्सुअल फ्लावर होगा, जब सेक्स बाइसेक्सुअल फ्लावर होगा जिसमें मेल और फीमेल स्टिग्मा जो ये आपका एंड्रोसियम गाइनोसियम दोनों एक ही फ्लावर में, तो काफी हद तक चांसेस क्या है कि यहाँ से ही पॉलन ग्रेन इसी पौधे में चला जाए, जैसा आप मटर के पौधे में देखते हो। तो वहां पे क्या करना होता है, क्योंकि आपको आर्टिफिशियली हाइब्रिडाइज कराना है, आप अपने डिजायर वाले पॉलन ग्रेन को फर्टिलाइज कराना चाह रहे हो, तो आप क्या करते हो, जो एंथर है उन सबको कट करके हटा दोगे, दैट इज कॉल्ड इमेस्कुलेशन। उनको हटा दिया, फिर अपना स्पेसिफिक पॉलन ग्रेन वहां पे डाल दिया और उसके बाद बैगिंग कर दी, उसको क्लोज कर दिया, that is called bagging, right. तो ये एक तरीका हो जाएगा आर्टिफिशियली हाइब्रिडाइज कराने का। अच्छा, जो यूनिसेक्सुअल फ्लावर है, यूनिसेक्सुअल फ्लावर जहां पे फीमेल पार्ट ही है वहां पे मेल पार्ट है ही नहीं, तो वहां पे इमेस्कुलेशन करने की जरूरत नहीं है। वहां पे अपने डिजायर वाला अपना पॉलन ग्रेन डाला और बैगिंग करने की जरूरत है, बस बैग क्लोज कर दो। So this is about pollen pistil interaction. अब हम स्टार्ट करते हैं सेकंड पार्ट को। अभी तक जितना भी इवेंट चल रहा था ये सारे के सारे प्री फर्टिलाइजेशन इवेंट थे। यहाँ पे कहानी पूरी सेट हो चुकी है, स्टेज रेडी है, अब होने वाला है फर्टिलाइजेशन। अब क्या होगा, फर्टिलाइजेशन। फर्टिलाइजेशन में आप क्या देखोगे, जो मेल गैमीट है वो कहां पे एंटर करेंगे, फीमेल गैमीट के साथ एंटर करेंगे और फर्टिलाइजेशन के इवेंट को परफॉर्म करेंगे, फ्यूजन के इवेंट को परफॉर्म करेंगे, राइट। तो स्टार्ट करते हैं डबल फर्टिलाइजेशन। यहाँ पे फर्टिलाइजेशन डबल फर्टिलाइजेशन की तरह से स्टार्ट होता है, राइट। तो शुरू करते हैं। तो अब समझिए डबल फर्टिलाइजेशन की प्रोसेस को। अभी तक आपने क्या देखा कि पॉलन ट्यूब एंटर कर रही है कहां पे, इस ओव्यूल वाले पार्ट में, ठीक है। देखो ये पॉलन ट्यूब का बनना साइफन, साइफोनोगैमी कहलाता है। अगर एक, अगर सिंगल, अगर सिंगल पॉलन ग्रेन से एक ही ट्यूब बन रही है तो इसको हम बोलेंगे मोनोसाइफोनोगैमी। अगर एक पॉलन ग्रेन से कई सारी दो तीन बन रही हैं तो पॉलीसाइफोनोगैमी आप इसको बोलोगे, राइट। अब ये जो पॉलन ट्यूब है ये हो सकता है एंटर करे कहां से, माइक्रोपाइल से, बहुत कॉमन रास्ता है, कोई तोड़फोड़ नहीं करनी। माइक्रोपाइल से जब एंटर करेगा तो आप इसको क्या बोलोगे, पोरोगैमी, कि स्पोर से एंटर कर रहा है, पोरोगैमी, लिली में ऐसा होता है, राइट। दूसरी तरफ हो सकता है चलाजा से एंटर कर रहा हो तो चलाजोगैमी। अगर ये इंटूमेंट डायरेक्टली मिडिल से एंटर कर रहा है तो मीजोगैमी। तो ये मैटर करेगा ये पॉलन ग्रेन एंटर कहां से कर रही है, उस बेसिस पे इसका नाम दे दोगे। बहुत कॉमन है पोरोगैमी, लिली में ऐसा हो रहा है, राइट। अब जब ये एंटर करेगा, जब ये एंटर करके आ चुका है, अब क्या होगा, जो मेल गैमीट थे, जो जनरेटिव न्यूक्लियस थे, अब वो एंटर करना स्टार्ट करेंगे। एक जो न्यूक्लियस है वो कहां पे एंटर करेगा, एग सेल में, और दूसरा एंटर करेगा सेंट्रल सेल में। एग सेल में आप जब एंटर करा रहे हो, सिनगैमी आप इसको बोलोगे, इसी को जनरेटिव फर्टिलाइजेशन बोल रहे हो। और दूसरा एक जा रहा है कहां पे, सेंट्रल सेल में। सेंट्रल सेल में जाएगा तो ट्रिपल सेल हो गई, ट्रिपल फ्यूजन हो जाएगा, राइट। ये वेजिटेटिव काइंड ऑफ फर्टिलाइजेशन है, राइट। तो यहाँ पे एक जनरेटिव फर्टिलाइजेशन हुआ है। इस फर्टिलाइजेशन से, सिनगैमी से आप क्या देखोगे, एम्ब्रियो बनना स्टार्ट होगा। इसी को, इसी को अपन जाइगोट बोलेंगे, जाइगोट से एम्ब्रियो बनेगा। जो सेंट्रल सेल के साथ फ्यूजन हुआ है, इस फ्यूजन में आप क्या देखोगे, इस फ्यूजन में ट्रिपल फ्यूजन हुआ है, तीन सेल, तीन न्यूक्लियस हो चुके हैं यहाँ पे। ट्रिपल फ्यूजन से अब इससे इंडोस्पर्म आगे बनेगा, राइट। तो हमारा क्या बन रहा है, यहां से एम्ब्रियो बन रहा है, और यहां पे क्या बन रहा है, क्लियर है, यहां पे आपका क्या बन रहा है, इससे आप जो बन, बना रहे हो, एक तो अपना क्या बन रहा है भाई, एम्ब्रियो बन रहा है, राइट। एक क्या बना, एम्ब्रियो, ये ऑब्वियस सी बात है जाइगोट बना, जाइगोट से आगे चल के एम्ब्रियो बनेगा, और ऊपर बन रहा है इंडोस्पर्म। इंडोस्पर्म न्यूट्रिशन बाद में प्रोवाइड करेगा, क्लियर है। तो हमारे पास दो चीजें बनी। अच्छा, आप एक चीज देख रहे हो, दो बार मेल गैमीट फ्यूज कर रहा है, दो बार मेल गैमीट फ्यूज कर रहा है, दिस कॉल्ड डबल फर्टिलाइजेशन, इसीलिए इसको डबल फर्टिलाइजेशन बोल रहे हैं। और तीन बार न्यूक्लियस, तीन न्यूक्लियस एक जगह हुए, दिस इज ट्रिपल फ्यूजन। ये प्रोसेस नाइनटीन, अ, 1898 में जे नवाश्चिन ने खोजी थी डबल फर्टिलाइजेशन की प्रोसेस। किसने खोजी थी, नवाश्चिन ने, राइट, इन द ईयर 1898 में। तो इसको हम बोल रहे हैं डबल फर्टिलाइजेशन। तो आई होप कि ये वाला पार्ट आपको क्लियर हुआ होगा। नेक्स्ट अब डिस्कस करते हैं पोस्ट फर्टिलाइजेशन इवेंट, कि पोस्ट फर्टिलाइजेशन इवेंट में क्या हो रहा है। यहाँ पे हमारा फर्टिलाइजेशन हो चुका है, डबल फर्टिलाइजेशन हो चुका है, एक से अपना एम्ब्रियो बनेगा, एक से इंडोस्पर्म बनेगा, ठीक है। स्टार्ट करते हैं पोस्ट फर्टिलाइजेशन। तो अब आगे समझिए, अब देखो क्या हो रहा है, डबल फर्टिलाइजेशन हुआ, हमारे पास एम्ब्रियो बना, इंडोस्पर्म बना, राइट। एम्ब्रियो और इंडोस्पर्म दोनों बन गए। जो इंडोस्पर्म है वो रिजर्व फूड मटेरियल की तरह होगा, ठीक है। अब ये जो पूरा ओव्यूल है, ये ओव्यूल अब आगे किसमें कन्वर्ट होगा, सीड में, और ये जो पूरी ओवरी है, राइट, वो पूरा कन्वर्ट होगा फ्रूट में, और फ्रूट के अंदर ही आपको ओव्यूल मिलेगा, दैट इज सीड, राइट। तो ये जो पूरी प्रोसेस अब आपने देखी कि सीड कैसे बनेगा और फ्रूट कैसे बनेगा, इस प्रोसेस को आप पोस्ट फर्टिलाइजेशन इवेंट में कवर करोगे। सबसे पहले हम स्टार्ट करेंगे इंडोस्पर्म के बारे में। तो इंडोस्पर्म अगर आप देखेंगे तो ये क्या है, रिजर्व फूड मटेरियल है। अब आप देखते होंगे यहाँ पे कि जो आपने क्या देखा, ट्रिप्लॉइड कंडीशन है, ट्रिप्लॉइड न्यूक्लियस, ये जो ट्रिप्लॉइड न्यूक्लियस है ये अब क्या करेगा, न्यूक्लियर डिवीजन स्टार्ट करेगा, free nuclear division, right. Primary endosperm nucleus खूब सारे बनने लग जाएंगे क्योंकि अब ये खूब सारा न्यूक्लियर डिवीजन करेगा, इसी को बोलते हैं free nuclear division. Free nuclear division करेगा, खूब सारे न्यूक्लियस क्रिएट हो जाएंगे, कोकोनट में ऐसा होता है, राइट। अब फिर उसके बाद क्या होगा, सेल्यूलराइजेशन होगा, अब उससे सेल बनना स्टार्ट होंगी, राइट। तो जब आप गरी के गोले को देखते हो बीच में क्या है, न्यूक्लियस ही है वो खूब सारे। फिर जब उनका सेल्यूलराइजेशन होना स्टार्ट होता है तो वो एंड में white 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 collective होने लगती है, राइट, सेल्यूलराइजेशन के टाइम पे। क्लियर है। कुछ प्लांट्स में आप क्या देखते हो, जैसे मूंगफली में और कुछ पी वगैरह में, इनमें क्या होता है, जो इंडोस्पर्म है पूरा का पूरा यूटिलाइज हो जाता है, पूरा का पूरा इंडोस्पर्म यूज हो जाता है एम्ब्रियो फॉर्मेशन में, राइट। एम्ब्रियो ये इसके मैचुरेशन वाले टाइम पे, सीड मैचुरेशन वाले टाइम पे। कुछ में क्या होता है कि सीड मैचुरेशन के टाइम पे पूरा पूरा इन, जो इंडोस्पर्म है वो यूज नहीं होता कोकोनट में। वो कहां पे यूज होता है, जब सीड को आप ग्रो कराते हो, जब वो उगता है, उगने वाले टाइम में वो यूज होता है, राइट। ऐसा आपको कोकोनट में देखने को मिलेगा। आप मोस्ट ऑफ द केसेस में क्या देखोगे कि ये जो इंडोस्पर्म है पूरा का पूरा यूटिलाइज हो जाता है। आया समझ? तो इंडोस्पर्म सम टोटल कहने की बात बस इतनी सी है, रिजर्व फूड मटेरियल है, ये फ्री न्यूक्लियर डिवीजन कर रहा है, फिर पहले न्यूक्लियस खूब सारे क्रिएट हो जाते हैं, बाद में सेल्यूलराइजेशन होता है। कुछ केसेस में आप क्या देखोगे, मोस्ट ऑफ द केसेस में आप क्या देखोगे, पूरा पूरा इंडोस्पर्म यूटिलाइज हो जाता है सीड बनने की प्रोसेस में। कुछ में क्या होता है, सीड बनने की प्रोसेस में नहीं यूटिलाइज होता, जब सीड ग्रो कराते हैं उस समय यूटिलाइज होता है। So this is about endosperm. Next discuss करते हैं एम्ब्रियो के बारे में। ओके, अगर आप एम्ब्रियो को देखें तो एम्ब्रियो आपको माइक्रोपाइल एंड में डेवलप होता हुआ दिखेगा, राइट, क्योंकि माइक्रोपाइल एंड में ही आपने एग सेल देखी थी, वहीं पे वो जायगोट बना, अब वहीं पे क्या बनेगा, एम्ब्रियो। तो एम्ब्रियो मोस्टली कहां बन रहा है, माइक्रोपाइल वाले एंड पे। क्लियर है। अच्छा, ये जो एम्ब्रियो है, एम्ब्रियो थोड़ा सा ग्रो थोड़ा सा लेट करता है। क्यों लेट करेगा, वो पहले टाइम देगा एम्ब्रियो सेक को कि एम्ब्रियो सेक थोड़ा सा बड़ा हो जाए, और ये एक टाइम की एडेप्टेशन भी है, क्योंकि उस, इस इस एम्ब्रियो को भी पता है कि इसको जो न्यूट्रिशन मिलेगा वो कौन देगा, इंडोस्पर्म ही देगा, राइट, इंडोस्पर्म ही देगा, इसीलिए वो पहले मौका देगा कि तुम ग्रो हो जाओ फिर न्यूट्रिशन देना, राइट। अब आप क्या देख रहे हो कि जब ये ग्रो करेगा, व्हेन दिस एम्ब्रियो ग्रो, तो आप क्या देखोगे, जब ये ग्रो हो रहा होगा तो आप डाइकॉट में कंडीशन अलग, मोनोकॉट में कंडीशन अलग देखते हो। अगर डाइकॉट में देखें तो प्रॉपर आपको दो कॉटिलिडन बनते हुए दिखेंगे, राइट। इसका जब ग्रोथ होगी तो आप क्या देखोगे, प्रॉपर छोटा सा डाइकॉट वाला स्ट्रक्चर दिखेगा, फिर हार्ट शेप स्ट्रक्चर दिखेगा, फिर फर्दर डेवलपमेंट दिखेगा, राइट। तो आप यहाँ पे क्या देख रहे होते हो, जब डाइकोट में देखोगे तो प्रॉपर दो कॉटिलिडन दिखेंगे, कॉटिलिडन के नीचे एपिको, एपिकॉटिल वाली रीजन होगा जहां से पिम्यूल निकल रहा होगा, और इसके नीचे हाइपोकॉटिल होगा, हाइपोकॉटिल के एट द बेस आप देखोगे रूट कैप होगा, राइट, कैलिप्ट्रा भी मेंशन करते हैं उसको, तो जो रूट कैप वाला पार्ट होगा। जब आप मोनोकॉट में देखोगे, मोनोकॉट में कंडीशन क्या होगी, यहां पे भी cotyledon, single cotyledon like structure होगी, right, single cotyledon like structure निकल के आता है यहाँ पे, और यहाँ पे भी लोअर साइड में आपको रूट, रूट वाला पार्ट दिखेगा, राइट, दैट इज रेडिकल वाला पार्ट। तो ये मोनोकॉट और डाइकॉट के जो एम्ब्रियो है वो थोड़े से आपको डिफरेंट डिफरेंट दिखेंगे।
क्लियर है? यहाँ पे आपको ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन भी देखने को मिल जाएगा मोनोकॉट और डाइकॉट के रेस्पेक्ट में। अब हम एम्ब्रियो के बाद बात करेंगे किसकी, सीड की और फ्रूट की। चलिए स्टार्ट करते हैं सीड में। ओके, सीड की अगर हम बात करें तो सीड में आप देखोगे कि सीड क्या है भाई, final product of SEXUAL REPRODUCTION। ये जो पूरा SEXUAL REPRODUCTION का इवेंट था ये कहीं ना कहीं कह सकते हो सीड के लिए था, राइट। आप इसको फर्टिलाइज्ड ओव्यूल भी बोल सकते हो। जो फर्टिलाइज्ड ओव्यूल है उसका प्रोडक्ट क्या है बेटा, सीड ही है, राइट। सीड के स्ट्रक्चर में जब आप देखेंगे तो आउटर सीड कोट होगा, कॉटिलिडन होगा और एम्ब्रियोनल एक्सेस होंगी। इन्हीं एम्ब्रियो, एम्ब्रियोनल एक्सेस से आपको रेड्यूल, अ, रेडिकल और पिम्यूल निकलते हुए स्ट्रक्चर दिखते हैं, राइट। अगर आप सीड के स्ट्रक्चर को देखें तो इसी सीड के स्ट्रक्चर में आप देखेंगे कि जो कॉटिलिडन है वो कॉटिलिडन स्टोर फूड को होल्ड करते हैं, वो एल्ब्यूमिनस और नॉन एल्ब्यूमिनस भी हो सकते हैं, राइट। अगर आप सीड के स्ट्रक्चर को देखें इसमें आउटर कोटिंग होगी और यहाँ पे जो माइक्रोपाइल की ओपनिंग रहती है ना वो अभी भी अवेलेबल होगी। ये माइक्रोपाइल की ओपनिंग यहाँ पे ऑक्सीजन प्रोवाइड करती है, इसको वाइबल रखने में मदद करती है, राइट। अच्छा, आपने एक चीज नोटिस की होगी कि सीड बनने के बाद वो एक डॉर्मेंसी पीरियड में चले जाते हैं, period of inactive, inactive stage में चले जाते हैं, जिससे क्या होता है कि जब वो दोबारा से एक्टिवेट होंगे तो वो प्रॉपर तरीके से ग्रो कर जाए, कर पाए, कर पाएंगे। तो इस पीरियड, इनएक्टिव पीरियड को हम क्या बोलते हैं, डॉर्मेंसी पीरियड, राइट। अच्छा, ऐसा नहीं है कि डॉर्मेंसी पीरियड में वो वाइबल नहीं रहते, राइट। आप जैसे ही वो डॉर्मेंसी हटेगी फिर से वो एक्टिवेट हो जाएंगे, राइट। और इनकी जो वाइबेलिटी है कि कब तक ये एक्टिव रहेंगे, ये कुछ वीक से लेकर ईयर्स तक हो सकती है, right. Viability of seed years तक मेंटेन रहती है। हाँ, ये कई सारे फैक्टर पे जरूर डिपेंड करेगी कि कई सारे फैक्टर जैसे आप वो उनको डैमेज ना कर दो, डैमेज कर दोगे वो फिर से वाइबल नहीं रह पाएंगे। इनमें जो अवेलेबल एंजाइम है वो इनएक्टिवेट ना हो जाए, डिनेचर ना हो जाए, डीनेचर ना हो जाए, राइट, तो फिर वो फिर से इनएक्टिवेट ही हो जाएंगे एक तरीके से, राइट। तो वाइबिलिटी लॉस हो जाएगी इन कारणों से। तो आपने देखा सीड के रेस्पेक्ट में कि वो उनकी एक वाइबिलिटी होती है कि दोबारा से जब भी उनको ग्रो करोगे तो वो ग्रो हो जाएंगे, that is called viability. Dormancy period वो पीरियड जहां पे वो इनएक्टिवेट रहेंगे, राइट। तो ये हमने देखा सीड के बारे में कि सीड क्या है भाई, final product of SEXUAL REPRODUCTION। इस पूरे चैप्टर का जो रिजल्ट है बेटा वो सीड ही है, क्योंकि यही वो मेंबर है जो आगे अब नई जनरेशन बनाएगा। पूरा कहानी कथा इसी के लिए चल रही थी, सीड बनने के लिए। अब हम आगे देख लेते हैं फ्रूट, है ना। फ्रूट फल, है ना, अपने अपने से रिलेट कर पा रहे हो कि अपने को इसी से मतलब है। SEXUAL REPRODUCTION को सीड से मतलब होगा, अपने को मन नहीं है, अपने को फल से मतलब है। फल समझ लेते हैं, राइट। कि हमने मेंशन किया कि ओवरी किसमें कन्वर्ट हो रही है, फ्रूट में, राइट। पूरा का पूरा वो स्ट्रक्चर किसमें कन्वर्ट हो रहा है, फ्रूट में। और ओव्यूल किसमें कन्वर्ट हो रहा था, सीड में। क्लियर है? तो अब हम स्टार्ट करते हैं फ्रूट पे डिस्कशन। ओके, तो जब हम फ्रूट की बात करेंगे तो फ्रूट को हम बोलते हैं भाई ये क्या है, ये क्या है भाई, ये ओवरी से बनने वाला स्ट्रक्चर है, राइट। फ्रूट को अपन क्या मेंशन करते हैं, मोस्टली ओवरी से बनने वाला स्ट्रक्चर है। जो कंप्लीट अब जो स्ट्रक्चर है उससे क्या बनेगा, फ्रूट बनेगा। अच्छा, फ्रूट बेटा दो टाइप के होंगे, कौन कौन से, फॉल्स और ट्रू। इसका कंसेप्ट क्या है कि जब ओवरी से ही, जब ओवरी से ही फ्रूट बन रहा है तो ये ट्रू फ्रूट है। जैसे मैंगो, आम है ना, आम फलों का राजा है क्योंकि वो सच्चा फ्रूट है। क्यों? क्योंकि वो एब्सोल्युटली किससे बन रहा है, ओवरी वाले पार्ट से ही बन रहा है। और फॉल्स फ्रूट की कैटेगरी में कौन आएगा, जो ओवरी के साथ साथ कुछ अदर जो स्ट्रक्चर है जैसे थैलेमस, उससे बन रहे हैं, तो उनको अपन फॉल्स फ्रूट बोलेंगे। जैसे कि एप्पल, मुझे लगता है यही कारण होगा एप्पल को राजा नहीं बनाया, राइट। तो एप्पल, स्ट्रॉबेरी, ये क्या है भाई, फॉल्स फ्रूट की कैटेगरी है। क्लियर है। फ्रूट के चारों तरफ जो कोट होते हैं, कवरिंग होते हैं, एक फ्रूट क्या एक तरीके से सीड के चारों तरफ की कवरिंग ही है बेटा, है ना। इसमें क्या देखोगे, लेयर मिलेंगी जिसको हम पेरिकार्प बोलते हैं, और ये तीन टाइप की होंगी, एपिकार्प, मीजोकार्प और इंडोकार्प। एपिकार्प आउटर है जो जस्ट स्किन होती है, शाइनी स्किन होती है। मीजोकार्प जो फ्लैशी वाला पार्ट होता है। इंडोकार्प जो सीड के चारों तरफ की जो लेयर होती है, दैट इज इंडोकार्प। सही है। अब फ्रूट में भी आप देखोगे कुछ सिंपल फ्रूट होंगे, राइट, कुछ आपके एग्रीगेटेड होंगे और कुछ कंपोजिट टाइप के होंगे। सिंपल फ्रूट में क्या देखोगे, सिंगल फ्रूट, जो सिंपल फ्रूट है वो कैसे बनते हैं, सिंपल फ्रूट बनेंगे आपके मोनोकार्पेलरी वाली कंडीशन से, या फिर मल्टीकार्पेलरी में सिनकार्पस वाली जो कंडीशन होगी उससे जो फ्रूट बन रहे होंगे वो क्या होंगे, सिंपल होंगे, राइट, सिंपल। फिर एग्रीगेटेड कंडीशन, एग्रीगेटेड में क्या होगा कि मल्टी कार्पेलरी कंडीशन है और उसमें भी एपोकार्पस कंडीशन है, एक कंपोजिट वाली कंडीशन होती है। कंपोजिट में क्या होगा, पूरी की पूरी इन्फ्लोरेसेंस से जब फ्रूट बन रहा है तो वो क्या होगा, कंपोजिट वाली कंडीशन को शो करेगा। एक पार्थेनोकार्पी की कंडीशन होती है। पार्थेनोकार्पी में आप क्या देखोगे कि formation of fruit without fertilization, बिना फर्टिलाइजेशन के ही यहाँ पे फ्रूट बन जाए, जहां पे बीज नहीं मिलेंगे, इससे क्योंकि फर्टिलाइजेशन नहीं हो रहा तो सीड नहीं मिलेंगे, और जब सीड नहीं मिल रहे तो आप यहाँ पे क्या देखोगे कि सीडलेस फ्रूट डेवलप होके आएगा। तो ऐसे फ्रूट को अपन बोलेंगे पार्थेनोकार्पिक फ्रूट, और इसका बेस्ट एग्जांपल है बनाना। तो ये हमने बात की फ्रूट के रेस्पेक्ट में। अब कुछ छोटी छोटी टर्मिनोलॉजी है उनको और देख लेते हैं। देखिए भाई, एक आपने टर्मिनोलॉजी पढ़ी होगी एपोमिक्सिस। एपोमिक्सिस एक तरीके का एसेक्सुअल REPRODUCTION ही है। यहाँ पे कोई भी फ्यूजन ऑफ गैमीट, राइट, और गैमीट फॉर्मेशन की प्रोसेस नहीं इन्वॉल्व होगी, और ये थोड़ा मिमिक करता है कंडीशन लाइक एसेक्सुअल, बट होता क्या है ये एसेक्सुअल REPRODUCTION ही, राइट। ये सेक्सुअल की कंडीशन को मिमिक करता है, बट है क्या एपोमिक्सिस, है क्या एसेक्सुअल काइंड ऑफ REPRODUCTION। हालांकि ये मिमिक क्या कर रहा है, मैंने मेंशन किया मिमिक क्या कर रहा है, ये SEXUAL REPRODUCTION कर रहा है, बट यहाँ पे कोई फ्यूजन ऑफ गैमीट या फॉर्मेशन ऑफ गैमीट का कंसेप्ट नहीं अप्लाई हो रहा, राइट। एक कंडीशन और समझ लो, पॉलीएम्ब्रियोनी। पॉलीएम्ब्रियोनी में नाम से ही समझ में आ रहा है कई सारे एम्ब्रियो बन रहे होंगे एक सीड में, वो कंडीशन आपको पॉलीएम्ब्रियोनी शो करती है। फॉर एग्जाम्पल ऑनियन में ये आपको देखने को मिलेगा। तो ये हो गई कुछ टर्मिनोलॉजी के बाद। ओवरऑल पूरे चैप्टर को अगर मैं रिवाइज कराऊं तो हमने फ्लावर को देखा, फ्लावर के वर्ल्स को देखा, कैलिक्स, कोरोला, एंड्रोसियम, गाइनीसियम। यहाँ पे हमने एंड्रोसियम, गाइनीसियम पे फोकस किया जो कि मेल और फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट है रेस्पेक्टिवली। मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट में हमने स्टेमन को देखा, माइक्रोस्पोरेंजियम को देखा, फाइनली पॉलन ग्रेन्स को देखा, उनके डिटेल्ड स्ट्रक्चर की बात की। फिर हमने फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट में हमने डिस्कशन किया, यहाँ पे हमने पिस्टल को कवर किया, मेगास्पोरेंजियम को कवर किया और फाइनली एम्ब्रियोसेक की बात की। यहाँ पे हमने डिटेल में जब गए तो हमने देखा कि पिस्टल जैसे स्ट्रक्चर होते हैं, mono more than one condition होगी। पिस्टल के इन द एंटर अंदर एंटर किया तो हमने देखा वहां पे लोक्यूल है, स्पेस है, उसके अंदर ओव्यूल है। ओव्यूल के अंदर हमने एंटर किया तो हमने देखा एम्ब्रियो सैक है। एम्ब्रियो सैक में क्या है भाई, एम्ब्रियो सैक में स्पेसिफिक सेल्स हैं जिनमें फर्टिलाइजेशन हुआ, फिर पॉलन पिस्टल का इंटरेक्शन हुआ, गैमीट अंदर गए, हमने एक पॉलिनेशन के इवेंट को भी यहाँ पे कवर किया, फिर फर्टिलाइजेशन हुआ, डबल फर्टिलाइजेशन। डबल फर्टिलाइजेशन में हमारे पास क्या बन के आया, एक एग सेल बन के आई, और डबल फर्टिलाइजेशन में एग सेल से हमको एम्ब्रियो मिला और ऊपर सेंट्रल सेल के फ्यूजन से हमको इंडोस्पर्म देखने को मिला। इंडोस्पर्म न्यूट्रियस न्यूट्रिशन प्रोवाइड कर रहा था इसी एम्ब्रियो को। यही एम्ब्रियो आगे चल के किसमें कन्वर्ट हुआ, सीड में। फिर हमने सीड के बारे में पढ़ा और हमने पूरे फर्टिलाइज्ड ओवरी मतलब फ्रूट के बारे में पढ़ा, फ्रूट के टाइप हमने देखे और सीड के बारे में डिस्कशन किया, और फाइनली हमने कुछ टर्मिनोलॉजीज को कवर किया है। और ओवरऑल हमने इस पूरे पार्ट को कैसे डिवाइड किया था, pre fertilization event, double fertilization और पोस्ट फर्टिलाइजेशन इवेंट। तो इस तरीके से हमारा आज का ये पॉडकास्ट, आज का ये topic sexual reproduction in flowering plant और sexual reproduction in angiospermic plant complete होता है। मुझे उम्मीद है ये पॉडकास्ट आपकी पढ़ाई में काफी मदद करेगा। ठीक है बच्चों, ध्यान से पढ़ो, मन लगा के पढ़ो, इधर उधर की अफवाहों पे बिल्कुल ध्यान मत दो, राइट। बस एक ही जिद होनी चाहिए कि मैं क्वालिफाई करके दिखाऊंगा, बस इतनी जिद होनी चाहिए। जो भी हो रहा है दुनिया में होने दो, क्योंकि अंत में वही रहेगा। हर हार जीत बन जाएगी अगर तुम्हारी सक्सेस तुम्हारे पास है, अगर तुमने अचीव कर लिया एक अच्छा कॉलेज, एक अच्छा मेडिकल कॉलेज, हर हार जीत बन जाएगी। याद रखना इस बात को, ठीक है। आज के पॉडकास्ट को यहीं पे समाप्त करता हूं, मिलते हैं अगले पॉडकास्ट में। Thank you so much, bye bye, take care.